हलो दोस्तो स्वागत है आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ दोस्तो आज की वीडियो में आप लोगों को पाइलेट बाबा का आसरम आप लोगों को घुमाने वाला हूँ जो की पिहार राज के सासारम में स्थित है तो दोस्तों चलिए आगे की और हम आप लोगों को ले चलते हैं और पाइलेट बाबा की इस आसरम के एक एक चीज़ को आप लोगों को हम दिखाते हैं तो दोस्तों आप लोग हमारे चेहें पर लाश्रक बने रहिएगा दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इस आश्रम में अन्यक देवी देवताओं के कई मूर्तियां स्थापिद की गई हैं आप लोग देख सकते हैं और भगवान भोलेनात का एक बहुत ही विशाल एक प्रतिमाई भी बनाई गई है आप लोगों को सामने दिखाई दे रहा होगा दोस्तों इनकी वुचाई 110 पित है आप लोग देख सकते हैं कि अभी यह आसरम जो है पूरी तरह से बना नहीं है अभी कार यह वर्तमान समय में चल रहा है कि आप लोग देख सकते हैं लगभग में इस आसरम को बनने में लगभग दो वर्ष और लगेंगे तो दोस्तों चलिए आप लोगों को पायट बबाबा का यह आसरम घुमाते हैं और अंदर की और ले चलते हैं और इस आसरम में भगवान बुद्ध की एक प्रतिमा इस्थापित की गई है जो की काफी विशाल और बहुत ही सुंदर बनाया गया है कि आप लोगों को ення दिखाई दे रहा होगाँ दोस्तों अस टो चली दोस्तों भगवान बुद्ध के प्रतिमा क्यों चलते हैं दोस्तों भगवान बुद्ध की इस प्रतिमा की विच्वाइद लगभग 80 प्ट है जो काफी बिसार बनाया गया है आप लोग देख सकते हैं दोस्तों चलिए आप लोगों को हम जूम करके भगवान बुद्ध की इस प्रतिमा को आप लोगों को दिखाते हैं आप लोग देख सकते हैं और इनके भगल में चारो तरफ मुर्तियां ही मुर्तियां बनाए गई हैं जिसमें स्रीराम चंदर जी परसुराम जी और स्रीकिष्ण जी का मुर्ति आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा दोस्तों आप लोग यदि हमाये चैनल बना है तो हमाये चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा जिससे हमारा भी मनोबल बढ़ता रहता है दोस्तों इस आशरम को बहुत ही सुन्दर साप सुथरा बनाया गया है और इसको पूरी तरज से बनकर तयार होने में लगभग दो अर्स और लगेंगे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कितना खुबसूरत बनाया गया है इस आशरम को तो आप लोग हमारे चेहर पर लाश्रक बने रहेगा दोस्तों यदि आप लोग भी यहां पर आना चाहते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले सासा राम आना पड़ेगा और सासा राम से करीब एक से डेढ़ किलियो मेडर की दूरी पर पालेट बाबा का असरम है और और बगल में ही कुछ दूरी पर सेशा सुरी का मकबरा भी है और मातारा चंडी का एक विसाल मंदीर भी है कर दो आप लोग भी अपने जीवन काल में एक बार यहां पर आएं सासा राम में और पालेट बाबा की इस आसरम में घूमें और सेशा सुरी का मकबरा भी देखें और मातारा चंडी का दर्शन भी करें आप ने अगरेश पर लास्तक बने रहेगा और धेर सारा प्यार भी दीजिए गाँ कर दोस्तों मिलते हैं अगले विडियों अब कर दिए जाए हिंद आप कर दोस्तों मिलते हैं अगले विडियों अगले विडियों अगले तोस्तों मिलते हैं